नमस्कार दोस्तों, आपने जैसे हमारी first house and second house के वीडियोस देखे, मुझे बहुत अच्छा लगा आपने वीडियो को इतना अप्रिसिएट किया और उसको देखा। आई होप आपको आगे भी वीडियोस में बहुत डीप में उनके बारे में जानकारी मिलेगी। जो मैंने अभी तक पढ़ा, मैं अपना सारा एक्सपीरियंस आपको इसके माध्यम से देना चाहता हूँ। एंड बहुत सारी चीज़ें होती हैं जब हम, मैंने अब सारी कुछ जैसे फल दीपिका पढ़ी, बृहद पाराशर होरा शास्त्र पढ़ा और काफ़ी बुक्स पढ़ी, और जो मुझे यूनिक चीज़ें मिली उनको मैंने एक जगह कलेक्ट किया। तो सेम ऐसे ही <laughs> ये सारी चीज़ें आपको ग्रंथों में मिल जाएगी। मैं साफ रेफरेंस दे रहा हूँ, मैंने फल दीपिका और बृहद पाराशर होरा शास्त्र वहाँ से सारी इंफॉर्मेशन लेके आता हूँ। आज मैंने एक चीज़ सोचा कि कुछ जो मैं बता रहा हूँ उसका मैं पीपीटी अगर आपको दे दूँ तो पीपीटी भी मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में सारा। लेकिन क्या होता है, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ये सब जानकारी ऑलरेडी रहती है बाय एक्सपीरियंस। अब मैं सब कुछ हम पीपीटी के थ्रू बता दूं तो इसमें मेरा कोई रोल नहीं रहा, इसलिए मैंने सोचा कि जो अपने अंदर है हम उसको एनालिसिस करके निकालें बाहर, फिर उसके बाद पीपीटी अगर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसको दे दूंगा। तो आज हम समझते हैं 3rd house के बारे में कि 3rd house क्या क्या चीजें देखनी चाहिए kundli में। 3rd house, लग्न हाउस हम खुद हैं और 3rd house हमारे छोटे भाई बहन हैं। जब यहाँ पर क्या है, कुछ कीवर्ड्स हैं मैं आपको दे रहा हूं, आपको भी याद करने में बहुत आसानी होगी उन कीवर्ड से। जैसे हमें ये चीज पता होना चाहिए कि 3rd house हमारे छोटे भाई बहन का, छोटे सिबलिंग्स, इसका मतलब छोटे सिबलिंग है तो 3rd house हमारे करेज का भी है, हमारे साहस का भी है। जब छोटे भाई बहन हैं तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी 3rd house है।
एंड 3rd house का एक और कीवर्ड है कम्युनिकेशन। अब कम्युनिकेशन, अब देखो सेकंड हाउस स्पीच का है और 3rd house टेक्नोलॉजी से जोड़ता है। जैसे हमारी ईमेल हो गया, सोशल मीडिया हो गया, IT sector, total IT sector belongs to 3rd house. अगर हम कुछ भी, कोई पूछता है क्या मैं सी एस ब्रांच मिल सकती है, कोई पूछता है कि मुझे आ, कोई भी कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ मैं कर सकता हूँ, तो उसमें 3rd house का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। एंड कुछ ग्रहों की अगर बात करें तो राहु को भी हम आईटी सेक्टर से जोड़ते हैं। और कुछ कहीं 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 क्या हर जगह कहा है कि 3rd house में राहु बहुत अच्छे फल देता है, है ना। तो और ये तो हम आगे बात करेंगे ग्रहों के बारे में। इवन राहु 3rd house में उच्च का भी होता है, है ना। आजकल तो राहु के प्रभाव में सबसे ज़्यादा राहु का प्रभाव है कलयुग में। चलो हम आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं। तो कम्युनिकेशन का है तो आईटी सेक्टर, ट्रांसपोर्टेशन भी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी इसमें आ जाता है। किसी को डिजिटल मीडिया में करियर बनाना हो, सोशल मीडिया में करियर बनाना हो, तो 3rd house का इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है। और 3rd house क्या है, अगर हम और डीप में जाते रहे तो धन भाव का भी धन भाव है। 3rd house धन का भी धन है। जब हम भवद भावम की बात करते हैं तो सेकंड का संबंध थर्ड से हो तो एक बहुत अच्छा धन योग बनाता है। And third house, fourth house, थोड़ा सा मैं आगे बताता हूँ। फोर्थ हाउस हमारे घर का होता है, सुख का होता है, और थर्ड, फोर्थ का थर्ड ट्वेल्थ है, तो यानी ये हमसे घर से भी एंटी करता है, अलग करता है। तो ये हमारे फोर्थ हाउस का एंटी है थर्ड, तो उसको भी घर से भी अलग करता है। तो इसका मतलब 3rd house हमारी ट्रैवलिंग का भी है। अब 3rd house मैंने आपको बताया है करेज का है, तो इसका मतलब हमारे पराक्रम, हमारा जो राजा महाराजों में कहा जाता था वीर योद्धा है कि नहीं, तो वो भी 3rd house से हम देखेंगे। शौर्य, एंड हम 3rd house में ये देखते हैं कि जो आर्मी है, जो आर्मी होती है उनमें भी 3rd house का बहुत इम्पॉर्टेंट रोल होता है। क्यों? वही मैंने बताया, क्योंकि करेज है, करेज हम यहाँ से देखते हैं। इस पर भी हम आगे डिस्कस करेंगे जब ग्रहों की बात करेंगे। ये भी क्यों कहते हैं, कहीं कहीं ये भी लिखा हुआ है कि 3rd house में मैलेफिक प्लेनेट बहुत अच्छे फल देते हैं और बेनिफिक बहुत अच्छे फल नहीं देते। इसके पीछे भी कुछ लॉजिक्स हैं, उसको हम जब ग्रहों के बारे में चर्चा करेंगे तब हम इसको आगे बताएंगे, ठीक है, क्योंकि ये अभी सिंपल हाउस के भावों के बारे में वीडियो है। और अगर हम डीप में जाएं तो ये 3rd house हमारे नाइन्थ का भी थर्ड है, सॉरी नाइन्थ का सेवेंथ है। तो नाइन्थ हाउस धर्म का है, तो धर्म का साथी 3rd house है, हमारा साथी है 3rd house, साथी हमारे छठे का दशम भाव है कि हमारे कंपटीशन का क्या होगा। ऐसे तो देखो काफ़ी सारे कॉम्बिनेशन बन जाएंगे। 3rd house हमारा स्टेमिना का है, जो मैंने बताया ये करेज है, तो स्टेमिना भी हमारा 3rd house में आ गया। हमारे छोटे भाई बहन भी ये सारे इसमें आ गए। तो 3rd house में हम सिर्फ इतना ही देखते हैं, और भी हम लॉजिक्स बना सकते हैं यहाँ पर कि 3rd house में और क्या-क्या लॉजिक बन सकते हैं। हमारे छोटे भाई बहन के बारे में 3rd house हमें सब बता देगा। इसमें हर भावों के ऊपर वर्ग भी बताए गए हैं। तो 3rd house का जो वर्ग है वो उसको कहते हैं द्रेष्काण। तो 3rd house के गहराई में द्रेष्काण, जिसको डी थ्री कहते हैं, वो भी बता देता है। अगर हमें छोटे भाई के बारे में और ज़्यादा जानना है तो 3rd house द्रेष्काण का लगन हमें ऑब्जर्व करना पड़ेगा, बहुत क्लियर, क्रिस्टल क्लियर उसमें आंसर आ जाए। हम थोड़ा सा स्पीड में मैं आपको पीपीटी शेयर कर देता हूँ, आप देखिए इसमें। और अंग, अब अगर हम थोड़ा सा हम देखें अंग क्या है, यहाँ पे हम तीन चीज़ों पे बात करते हैं, एक जर्नल, एक उसके पार्ट्स ऑफ बॉडी और रिलेशंस। तो रिलेशंस में ये को सिबलिंग्स हो गए हमारे, कोबॉन्स और 3rd house रिलेशन में <coughs> तो ये ये हो गए। और अगर हम इस पर और सोचें तो 3rd house हमारे 11th house का फिफ्थ है, मतलब हमारे बड़े भाई के बच्चे, और है ना, यही हो गए इसमें तो। और अगर हम देखें तो 3rd house, हमने फर्स्ट हाउस हमने ब्रेन की बात करी थी, सेकंड यहाँ की बात करी, तो 3rd house हमारी श्वास नली, एयर पाइप, हमारा नेक एंड हमारे शोल्डर भी 3rd house में आ जाते हैं। अब आप यहाँ से और कनेक्ट करें, और कनेक्शन मिला यहाँ पर कि 3rd house में शोल्डर भी देखते हैं कहीं ना कहीं। अब देखो इस, ये बहुत आगे की बात है, फिर भी मैं थोड़ा हिंट दे देता हूँ। कहीं ना कहीं जो आर्मी होती है, जिनके पास बहुत साहस होता है, करेज का काम होता है, तो 3rd house का संबंध उसमें दिखेगा। और जब 3rd house में मंगल सूर्य जैसा ग्रहों का संबंध हो तो उसका शोल्डर बहुत स्ट्रांग होता है, शोल्डर बहुत अच्छा होता है, है ना। तो हम इस पे हम ग्रहों पर आगे चर्चा करेंगे, फिर हम आगे कॉम्बिनेशन भी बताएंगे। मैं इसी पे ही एक सोच रहा था, आज विचार कर रहा था कि अगर हम एक एक कॉम्बिनेशन पर वीडियो बनाएं तो कितनी वीडियो बन जाएंगी। आप सोचें, बारह राशियाँ, बारह ग्रह, बारह भाव और सत्ताईस नक्षत्र, टोटल मिलाकर लगभग एक लाख से ऊपर योग बन जाएंगे। क्योंकि एक राशि पे दो ग्रह भी होते हैं, तीन भी होते हैं, चार भी होते हैं। तो ज्योतिष कभी रटी नहीं जा सकती, ज्योतिष समझी जा सकती है। astrology के लॉजिक्स अगर हमने समझ लिए तो यहाँ पे सिर्फ कोडिंग, कोड कोड वर्ड है। अगर आपने आज समझ लिया कि 3rd house ये है, फिर आप मान लो ग्रह भी, ग्रह भी आपने समझ लिए, मान लो मंगल के बारे में समझ लिया, 3rd house के बारे में समझ लिया, फिर और राशि के बारे में समझ लिया, तो आप इतनी इजीली बहुत अच्छी तरीके से आप बता दो कि ये मंगल इस 3rd house में बैठा है, ये ये है, आप रिलेट करके बहुत इजीली बता दोगे। साथ में देश काल पात्र अगर हम जोड़ेंगे तो बहुत अच्छी प्रेडिक्शन आएगी। और हम एक, मैं एक इस पे भी बहुत क्यूरियस हूँ, आपको बताऊं कि देश काल पात्र कब यूज़ करना चाहिए, क्यों यूज़ करना चाहिए, इसके ऊपर एक धार्मिक स्पिरिचुअल एक वीडियो बनेगा जिसमें हम आपको बहुत डीप में पूरा बताएंगे कि देश काल पात्र क्यों यूज़ करना चाहिए। क्योंकि kundli तो हम उस दिन की यूज़ कर रहे हैं जिस दिन हम पैदा हुए, तो देश काल पात्र बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है प्रेडिक्शन को और स्ट्रांग बनाने में। तो आज के लिए थोड़ा सा हम पीपीटी शेयर कर लेते हैं, यहाँ पर आपको साइड में शो होगी, फिर हम इसको एंड करते हैं। अब देखिए, हमने थोड़ा सा यहाँ पर बताया कि अंग में छाती है, ईयर है और कंधा है, है ना, हमने बताया शोल्डर, श्वास नली हमने बताया, and neck, throat, hand and arms, ठीक। और यहाँ पे जो कारक ग्रह है, हमने मंगल को कारक बताया है ना। अब देखो यहाँ पर इंडिविजुअल, अब यहाँ पे लॉन्गी लॉन्जिविटी भी कह रहा है, एज, एज कैसे, ये भी भवत भावम के अकॉर्डिंग है, क्योंकि एट्थ हाउस हमारे आयु का स्थान होता है, तो एट्थ से एट्थ थर्ड को भी हम आयु के लिए देखते हैं। तो हमारा आयु, वायलेंस, करेज एंड ब्रदर, इनका कारक मंगल है। और जो लॉन्जिविटी है और 3rd house को त्रिशडाय, वो त्रिशडाय भाव कहते हैं और दो स्थान भी कहते हैं, है ना, जिसको दुख स्थान कहते हैं। तो यहाँ पे कुछ जो माइजरी वगैरह ऑब्स्टिकल्स होते हैं, अगर शनि यहाँ पर, शनि का इन्फ्लुएंस यहाँ पर हो तो कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ें हमें मिल जाती हैं। अगर हम ये कह सकते हैं शनि अगर पीड़ित हो, 3rd house पीड़ित हो, थर्ड लॉर्ड पीड़ित हो, तो इस तरीके की प्रॉब्लम हमें ऑब्स्टेकल्स वगैरह ये सब देखने को मिलता है। और हम कम्युनिकेशन की बात करें तो उसमें बुध का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, और बुध का इन्फ्लुएंस आना चाहिए ऑब्वियसली। हाँ, एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जब हम भाई की बात कर रहे हैं, छोटे भाई की बात कर रहे हैं, तो 3rd house हमारे नेबरहुड का भी है, पड़ोसी भी देखते हैं 3rd house से, है ना। अब देखिए रेलवे, ट्रांसपोर्टेशन और कुछ प्रोफेशन भी दे रखे हैं, 3rd house का संबंध आ जाए तो export import, marketing, writing, journalism, communication related, railway, travel, accounting, maths and है ना। अब, अब देखो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि पहले ज़माने में जो अकाउंटेंट होते थे तो वो तो पेपर पे लिखते थे सब कुछ, लेकिन अब सॉफ्टवेयर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक सीए के लिए 3rd house बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका एक्टिव होना चाहिए, है ना। तो सिर्फ आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में फोर्थ हाउस के बारे में और डीप में स्टडी करेंगे।